जयहिनट जबान में चल रहे G7 सिखर सा मेलन में सामिल साहियुक्त देशों का बयानशुकर्द चीन भड़ग उठा है.. तो ऐसा क्या कह दिया है सनित देशों ने चीन के खिलाब कि उसकी सेहन सिल्टा की छमता खतम हो गई है और वो सनित देशों पर भड़क उठा है चीन ने सनित देशों से कहा है कि आप हमारे आंतरिक मामलों में दखल दे रहे हैं चीन ने कहा है कि हमारे पास इतनी सारी चिंताएं और हमारी इतनी सारी चिंताएं होने के बावजूद भी आप हमको दोसी ठहरा रहे हैं ये बात गलत है हम इसकी घोर सारी निंदा करते हैं अंत देशों ने G7 के अंत में जो जापान में हो रहा है उसमें जो बयान जानी किया गया है उससे चीन नाराज हुआ है और उसकी कूटनीतिक तरीके से निंदा भी की है G7 सिखर समयलन में सामिल सभी देशों ने ताइवान दच्षडी चीन सागर और पुर्वी चीन सागर में जो कारेवाही चल रही है उसकी घोर निंदा की है लेकिन चाइना ने इसे गलत ठहराया है इस समयलन में जितने भी देश सामिल है उन सभी देशों ने चीन की घोर निं तो चाइना को जब बताया है कि आप गलत कर रहा है और इसा नहीं करना चाहिए आप को ये चीज़ सही करनी चाहिए तो इन बातों को लेकर चाइना भड़क गया है उसने कहा है कि आप हमें सिखा या नहीं हम इस बात की दिंदा करते हैं वैसे तो कोई भी देश चाइना से सं सब ने कहा है कि हम आप से संबंद तो अच्छे बना लें लेकिन पहले आप ताइवान दच्षडी चीनसागर और उडबी चीनसागर के जो हालात है उनको सिधारिये यह जो जी सेवन सिकर सम्मेलन हो रहा है यह जापान में हो रहा है इसका जो में लीडर है वो जापान है जापान ने ही इंडिया को इन्वाइट किया है इंडिया को इन्वाइट किया है जो जी सेवन के अंतरकर जो देश आते हैं उनमें से पहला है जापान फिर कानाडा फ्र लेकिन फिर भी जपान के दोरा इंडिया को invite किया गया है क्योंकि इंडिया दुनिया की 5th largest economy बन गया है तो इसकी बढ़ती भी growth को ख्यान में रखते हुए इसे invite किया गया है और इंडिया पिछले 10 सालों से continue इस मेलनों में लगातार invite हो रहा है इंडिया की इस तरह से धीरे धीरे rapid growth कर रहा है उसी विचारों को लेने के लिए जपान इंडिया को invite किया है और करना भी चाहिए क्योंकि यह दुनिया की 5th largest economy वाला देश बना है इसी से अपना पड़ोसी वो चचा जो है वो जल रहे है पकिस्तान व ले हो लोग जल रहे है उसको हम किसी दूसरी वीडियो में समझ लेंगे क्यों जल रहे है उन्होंने G-20 साम्मेलन को कि कस्मियर में यह कुट competitors को लेकर इंसे यह से खैक को जोड़ा दिया है जो दिबत में मानवादिकार चल रहा हैं, Hong Kong में जो मानवादिकार चल रहा हैं और Jinji कि आप पहले इनकी इस्तिती उसको सुधारी एंकी इस्तिती उखराब चल रहे हैं लेकिन जब ऐसा कहा गया है, उख चीन से जो चीन भड़क उठाय ओढ़ारा हो तो इसमें सभी देशों की हालातों को मत्य नजर रखते हुए इसे किया जता है कि इतने भी देशों की इस्तिती खराब चल रहे हैं वो आए उसमें भाग लें और भाग लेकर वहां की वहां से विचाल लें इतने भी देश सामिल हुए हैं उनके विचाल लें और अपने जिनका कोई दोस नहीं था एक है भाता है सारे उक्रेणी भी पागल हो गया है अरे सुधर जाओ जाओ कितने ज़ादा जादा वहाँ पर लोग मर गये हैं तुमको अभी भी नहीं समझने आ रहा है ततम जादा अला हिए अत्याचार कें आफ कर रहे हैं इन सब चीजों को जितनी जल्दी से हो सकते उतनी जल्दी संथ किया जाए मुझे पूरी उम्मीद है कि चाइना रूस पर दबाव डालेगा और उस जो ड्यूस और यूग्रेयन के बीच यूत चल रहा है उसको जल्द से जल्द खत्म करवाएगा जब यूक्रेयन सामिल हुआ था जी सेवन सिकर समयलन में तो उसने एक महीने पहले प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी को चिठी लिख दी थी तो अब उनसे मुलागात हो गई इस पर जरूर कुछ नकुछ निकलेगा इसको समझपाए इसी के साथ मिलते हैं नेक्ट वीडियो ने तब तक के लेज़ें